ओके, अभी तक हमने एग्जाम्पल्स लेने के बाद, इनवर्स निकालने का एग्जाम्पल लेने के बाद अभी तक हमने क्या किया, उसके बाद हमने क्या किया, पहला नोट कि f of f inverse x x होता है, मतलब कुछ हमने ऐसे बोला था कि f of f inverse x will be an identity function on the domain of f inverse x. वैसे ही f inverse of f x भी एक्स होता है। पहला नोट तो ये था। दूसरा नोट जब ये जस्ट अभी लिखा है हमने, वो क्या था कि अगर हमें एफ इनवर्स एक्स को डिफ्रेंशिएट करना है तो that is nothing but one over f dash x, one upon f dash x evaluated at x is equals to f inverse x. ये तो फॉर्मूला हो गया अगर हमें सब कुछ एक्स के टर्म्स में रखना है तो, ठीक है। दूसरा, दूसरा हमने बोला कि अगर एक पॉइंट स्पेसिफिक बात करें कि एफ इनवर्स एक्स के ऊपर एक पॉइंट दे रखा है ए, उसके ऊपर मेरे को डेरिवेटिव चाहिए, तो फिर क्या करो, एफ को डिफ्रेंशिएट करो, रेसिप्रोकल ले लो, और जो एफ का पॉइंट है, सॉरी एफ इनवर्स वाला जो पॉइंट है उसका वाई कोऑर्डिनेट उठा के रख दिया। यहां तक हमने किया, ठीक है। Now let's come to note three. Okay, note three, note three में इसको ऐसे देखो कि मान लिया सबसे पहले तो y बराबर एफ एक्स एंड y बराबर एफ इनवर्स एक्स, ये दोनों ग्राफ will be symmetrical, ये ठीक है, about y is equals to x, y is equals to x line में सिमेट्रिक होगा इनका ग्राफ जो होगा। फिर हमने कुछ बोला कि अगर इसके ऊपर एक पॉइंट मान लिया अल्फा कॉमा बीटा आ जाए, तो इसके ऊपर जो पॉइंट है करस्पॉन्डिंग पॉइंट ए वन, वो क्या आ जाएगा, बीटा कॉमा अल्फा। ये ठीक है, यहाँ तक तो कुछ नया नहीं है, यहाँ तक तो हम ऑलरेडी बोल चुके हैं। अब मान लिया बाई चांस इसके ऊपर एक पॉइंट मान लिया आ जाए कुछ ऐसे करके थीटा कॉमा थीटा। अच्छा थीटा का मतलब ये नहीं कि एंगल ही यूज करते, थीटा तो चलो अगर देखने में दिक्कत है ना कुछ और ले लिया, चलो मान लिया इसके ऊपर एक पॉइंट आ जाए से x one comma x one, मतलब इसके ऊपर एक पॉइंट आ जाए जिसका एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट बराबर है, ये ठीक है। तो अगर y बराबर एफ एक्स पे पॉइंट अल्फा बीटा है तो एफ इनवर्स एक्स पे बीटा अल्फा हो जाएगा, पलट के लिख दिया। तो अगर इस पे बी पॉइंट आया तो इस पे फिर करस्पॉन्डिंग पॉइंट बी वन क्या आ जाएगा, इस x one comma x one को पलट के लिख दिया x one comma x one. तो y is equal to f x and y is equal to f inverse x, दोनों पे एक ही पॉइंट आ गया x one comma x one, x one comma x one. अच्छा अब x one comma x one तो क्या होगा, y बराबर एक्स पे लाई करेगा, ये ठीक है। अब ये तो क्या हो गया कि b जो है b will lie on y is equal to x।
यहाँ तक समझ में आया? क्योंकि y बराबर x को सेटिस्फाई कर रहा है। अब इस बात का मतलब क्या है? इस बात का मतलब ये है कि मान लिया y बराबर एफ एक्स पे एक हमने y बराबर एफ एक्स और y बराबर x दोनों एक जगह पे इंटरसेक्ट कर रहा है, मान लिया ये हो गया, ठीक है। Y बराबर एफ एक्स एंड y बराबर x एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। अब जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है वो तो y बराबर x पे भी लाई करेगा और एफ एक्स पे भी लाई करेगा। तो y बराबर x पे लाई कर रहा है, इसलिए उस पॉइंट का x coordinate and y coordinate बराबर होना चाहिए। मान लिया वो डेल्टा डेल्टा है, ठीक है। अभी तक एफ इनवर्स अगर कहीं हम पिक्चर में लेके नहीं आए, हमने तो क्या बोला कि मान लिया दो कर्व हैं y बराबर एफ एक्स एंड y बराबर x, इन दोनों का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो y बराबर x की वजह से अगर आ रहा है तो, नहीं आ रहा है तब तो कोई बात ही नहीं, अगर आ रहा है तो, तो y बराबर x की तरफ से हम क्या देख के बोल सकते हैं कि वो इस टाइप का होना चाहिए, अल्फा अल्फा, ये ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर जो भी पॉइंट आएगा वो इसी टाइप का आ सकता है और किसी टाइप का आ ही नहीं सकता। तो अगर ये दोनों कर्व एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहा है तो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो दोनों कर्व्स पे लाई करेगा, तो दूसरे वाले के इक्वेशन की वजह से पॉइंट क्या आना चाहिए, अल्फा कॉमा अल्फा। तो मतलब y बराबर एफ एक्स पे भी ये पॉइंट लाई कर रहा है। अब अल्फा कॉमा अल्फा को अगर हमने इंटरचेंज किया तो वो y बराबर एफ इनवर्स एक्स पे लाई करना चाहिए। Y बराबर एफ एक्स पे कोई भी पॉइंट लाई करे, एफ इनवर्स पे उसको y बराबर एफ एक्स पे कोई भी पॉइंट लाई करे, एफ इनवर्स पे उस पर पलट दिया, वो वाला पॉइंट एफ इनवर्स पे डेफिनेटली लाई करेगा। तो इसका मतलब ये है कि एफ इनवर्स भी इसी पॉइंट से पास कर रहा है। किस पॉइंट से? Which is the point of intersection of y बराबर f x and y is equal to x. तो अल्टीमेटली क्या समझ में आया हमें? हमें ये समझ में आया कि अगर y बराबर x और y बराबर एफ एक्स किसी भी पॉइंट पे कट कर रहा है तो उसी पॉइंट पे एफ इनवर्स भी कट करेगा। ये ठीक है, समझ में आया आई होप। ये तो सब कुछ थियोरेटिकल हो गया, ये ठीक है। ग्राफिकली अगर मैं देखूं तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि अगर मान लिया ये y बराबर x है, मान लिया कि ये एफ एक्स ग्राफ है, ये दो पॉइंट पे कट कर रहा है, ये ठीक है, ये पॉइंट ए पे और पॉइंट बी पे y बराबर x को कट कर रहा है, तो जो एफ इनवर्स का ग्राफ आएगा वो तो इसके अबाउट सिमेट्रिक होगा। अब तुम देख सकते हो जो इसके ग्राफ अबाउट सिमेट्रिक होगा वो मान लिया कुछ ऐसे करके बनेगा, कुछ समथिंग लाइक दिस, तो वो जो एफ इनवर्स का जो ग्राफ आएगा वो भी इसी पॉइंट से पास करेगा, ये ठीक है। दिस इज मान लिया y is equal to f inverse x, this is मान लिया y is equal to f x। तो अल्टीमेटली हमने क्या बोला कि y is equal to f x का ग्राफ अगर y is equal to x के ग्राफ को कहीं पे कट कर रहा है तो f इनवर्स का ग्राफ भी उसी पॉइंट पे जरूर कट करेगा। ओके, तो इसका मतलब क्या है कि जैसे a और b है, a और b क्या है, y बराबर x एंड y बराबर fx, इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। तो इस डायग्राम के हिसाब से हम ये भी बोल सकते हैं कि a और b y बराबर fx एंड y बराबर f इनवर्स x, इन दोनों का भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। या फिर तीसरा कॉम्बिनेशन ले लिया, y बराबर f इनवर्स x एंड y बराबर x, इन दोनों का भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। यहाँ तक ठीक है। तो इसको हम ऐसे ऐसे बोल सकते हैं कि अगर हमें a और b के a और b चाहिए, मतलब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए, तो हम क्या करेंगे, fx बराबर x को सॉल्व कर लो। Fx बराबर x कहाँ से आ गया, दो इक्वेशन को सॉल्व कैसे करते हैं सर, दो दो इक्वेशंस को सॉल्व कैसे करते हैं या पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकालते हैं, दोनों इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके। साइमल्टेनियसली सॉल्व करने का मतलब क्या होता है, दोनों के y को बराबर कर दिया, ठीक है। तो a और b के लिए हम ऐसे भी कर सकते हैं fx बराबर f इनवर्स x को सॉल्व कर लिया, ये ठीक है, या फिर f इनवर्स x बराबर x को सॉल्व कर लिया, सब एक ही बात है इस वाले केस में, ये ठीक है। ओके, बस एक छोटा सा डिफरेंस है कि जहां पे fx एंड x इंटरसेक्ट करेगा वहां पे f इनवर्स x पक्का आएगा, या फिर जहां पे x और fx इंटरसेक्ट करेगा एज ए होल वहां पे sorry f and f inverse intersect करेगा वहां पे वहां पे मतलब उन पॉइंट से fx भी जरूर पास करेगा। बट अगर हम ये बोलें कि fx and f inverse x जहां पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो उन पॉइंट पे x, x मतलब y बराबर x, y बराबर x उन पॉइंट से पास करेगा, ये जरूरी नहीं है। अब कोई तो बोलेगा यहाँ पे तो कर रहा है, तो यहाँ पे जो हमने शुरू किया था वो y बराबर x और y बराबर fx से शुरू किया था, ना कि fx और f इनवर्स x से, ये ठीक है। इन जनरल क्या होगा कि fx और f इनवर्स x के जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आएंगे, अगर आएंगे तो, तो y is equal to x पे आ सकते हैं एंड बाहर भी आ सकते हैं, समझ में आ रहा है। अब कोई बोलेगा कि बाहर कैसे आ सकते हैं, सिमेट्रिकली कैसे बनेगा, तो तुम ऐसे देखो कि अगर मान लिया y बराबर fx के ग्राफ पे एक पॉइंट लाई कर रहा है अल्फा बीटा और इसी के ग्राफ पे एक पॉइंट लाई कर जाए बीटा अल्फा दोनों, ऐसा तो हो ही सकता है कि y बराबर fx के ग्राफ पे वन कॉमा टू भी लाई कर रहा है एंड टू कॉमा वन भी लाई कर रहा है, ऐसा तो हो ही सकता है।
तो y बराबर f इनवर्स x पे क्या होगा कि a की वजह से तो उसके ऊपर एक पॉइंट आ जाएगा बीटा अल्फा, और b की वजह से उसके ऊपर एक पॉइंट आ जाएगा b1, पलट के लिख दिया अल्फा बीटा, ठीक है। तो एफ एक्स अल्फा बीटा और बीटा अल्फा अगर दोनों से पास कर रहा है तो एफ इनवर्स भी अल्फा बीटा और बीटा अल्फा दोनों से पास करेगा। तो अगर अल्फा बीटा से ये पास कर रहा है एफ और एफ इनवर्स भी पास कर रहा है तो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हो गया, ऐसे ये भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हो गया, ये ठीक है। अब अगर अल्फा और बीटा बराबर नहीं है तो ये वाला जो पॉइंट है वो y बराबर x पे लाई नहीं करेगा। उसका मतलब क्या है, फाइनली कहने का मतलब क्या है, एक बार दोबारा सुन लिया कि जहां पे f और f इनवर्स, f और f इनवर्स जहां पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं वो point of intersection y is equals to x पे भी आ सकता है, बाहर भी आ सकता है। बाहर कैसे आ सकता है, अभी I will give you an example, ये ठीक है। बट जहां पे एफ एक्स एंड वाई बराबर एक्स से इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहां पे एफ इनवर्स तो जरूर पास करेगा, ये अभी हमने इससे ऊपर जस्ट किया। या फिर जहां पे एफ इनवर्स और वाई बराबर एक्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहां से एफ जरूर पास करेगा, ठीक।